Hello everyone, hope you all are doing well. Today we are going to start chapter 4 of political science, which is center and state relationship. And we start with a very introduction. देखो आपका जो इंडिया का सिस्टम है, India has a quasi federal system. India के पास प्योर फेडरलिज्म का सिस्टम नहीं है जैसे अमेरिका का है। हमने इसे क्वासी फेडरल क्यों कहा, जैसे हमने डिस्कस करा था चैप्टर 3 में। इंडिया के अंदर ड्यूअल सिटीजनशिप का कंसेप्ट नहीं है, पर हम ये नहीं बोल सकते कि उनका जो रिलेशन है सेंटर और स्टेट का वो कैसे मेंटेन होता है, इतना डिफिकल्ट भी नहीं है ये। देखो कैसे होता है, सब्जेक्ट है, डिवीजन ऑफ सब्जेक्ट है कि यूनियन लिस्ट के लिए कानून कौन बनाएगा आपका, जो भी सेवन शेड्यूल आपका एक कॉन्स्टिट्यूशन में आपके शेड्यूल्स होते हैं, तो सेवन शेड्यूल में आपका क्या लिस्ट डिवाइड है, यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और कंकरेंट लिस्ट है। यूनियन लिस्ट में कानून बनाएगा आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, स्टेट लिस्ट में रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट बनाएगी, और कंकरेंट लिस्ट में दोनों सरकार बना सकती है, पर अगर प्रिवेल किसका होगा, यूनियन गवर्नमेंट का प्रिवेल होगा, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रिवेल होगा कानून अगर कोई भी कंफ्लिक्ट आ जाता है, ठीक है। ऐसे हम देख लेते हैं अब कैसे Centre-State Relations मेंटेन करती है, आइदर इन Legislative Relations हो, चाहे वो Administrative Relations हो जो आपका एग्जीक्यूटिव पार्ट आ जाएगा, चाहे Financial Relations हो। अब देखो लेजिस्लेटिव में जैसे हम मैंने आपको बताया यूनियन लिस्ट होती है आपके, उसमें क्या है 97 सब्जेक्ट्स हैं यूनियन लिस्ट में। जो आपका अंडर फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुई थी, एक subject taken away from the state list और ऐड कर दिया था यूनियन लिस्ट में। अब देखो क्या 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 है यूनियन लिस्ट के अंदर सब्जेक्ट, आपको इसमें इनमें से कुछ याद रखने हैं, ज़्यादा याद नहीं रखने, कुछ कुछ जैसे डिफेंस है, अगर इंडिया की जो डिफेंस से रिलेटेड कौन कानून बनाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है। करेंसी रिलेटेड है, फॉरेन रिलेशन है, ये स्टेट गवर्नमेंट तो बना नहीं सकती, तो ये कौन बनाती है आपके यूनियन गवर्नमेंट, इनसे रिलेटेड लॉज बनाएँगे। अब आपके आते हैं स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट में आपके कितने सब्जेक्ट है, 62 सब्जेक्ट है एट प्रेजेंट। स्टेट लिस्ट में आ जाते हैं आपके लोकल गवर्नमेंट होगी, वाटर सप्लाई हो गया, स्टेट लेजिस्लेचर इन पे कानून बनाएगा, ठीक है, रिस्पेक्टिव चीज़ों के लिए अपने अपने स्टेट्स के लिए कानून बना रहे। कंकरेंट लिस्ट में देखो क्या होता है, both union parliament and state legislature can make laws on subject mention in the concurrent list में जितने भी सब्जेक्ट होंगे उनमें यूनियन गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है और आपकी स्टेट गवर्नमेंट भी बना सकती है। But in case of differences, जैसे कंफ्लिक्ट हो गया, डिस्प्यूट हो गया दोनों सरकारों में एक कानून से रिलेटेड, तो किसका प्रिवेल करेगा आपका, देखो किसका प्रिवेल करेगा वहाँ, both of them have the law pass by the union government will be enforce, मतलब किसका प्रिवेल करेगा आपका यूनियन गवर्नमेंट का लॉ, अगर वहाँ जाके प्रिवेल कर जाएगा वो। According to the original constitution 47 subject से कंकरेंट लिस्ट में, पर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हो जाती है आपकी 1976 के अंदर, उसमें आपके कितने हो गए कंकरेंट लिस्ट में 52 सब्जेक्ट्स हो गए। कंकरेंट लिस्ट में कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं, जैसे आपका फैमिली प्लानिंग है, स्टेट गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है इससे रिलेटेड, और कौन बना सकता है आपका यूनियन गवर्नमेंट भी।
फॉरेस्ट हो गया, प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड लाइफ हो गया। फॉर एग्जांपल हमने रिसेंट चल रहा है यूपी के अंदर कि टू चाइल्ड पॉलिसी बना रहे हैं वो, कि दो चाइल्ड से ज़्यादा अगर जिसके बच्चे होंगे उन्हें सरकारी सुविधाएँ नहीं मिलेगी, टू चाइल्ड पॉलिसी बना रहे हैं। अगर देखो सेंट्रल गवर्नमेंट कोई ऐसा कानून ले आती है जो बना दे थ्री चाइल्ड पॉलिसी, तो किसका कानून प्रिवेल करेगा? या वन चाइल्ड पॉलिसी बना दे तो यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट का कानून प्रिवेल करेगा, क्योंकि क्या है ये कंकरेंट सब्जेक्ट के अंदर है फैमिली प्लानिंग। अगर डिस्प्यूट हो जाता है यूपी के स्टेट गवर्नमेंट के लॉ के अंडर और किसके अंडर डिस्प्यूट हो रहा है आपका हो जाए यूनियन के, तो किसका प्रिवेल करेगा? यूनियन गवर्नमेंट का। ठीक है, उसके देखो रेजिडुअरी पावर, ये वेरी इंपॉर्टेंट है for short point of view और शॉर्ट नोट्स की तरह आप इसे देखो। आर्टिकल 248 पूछ लेते हैं डायरेक्ट कि व्हाट इज आर्टिकल 248, 2 मार्क्स का अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आर्टिकल 248 आपका डील करता है रेजिडुअरी पावर से। ये देखो कौन सी पावर होती है, ये एक प्रोविजन दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो सारे सब्जेक्ट्स जिनके इंक्लूड नहीं है कोई भी लिस्ट में, जैसे अगर कोई भी सब्जेक्ट है जो ना यूनियन लिस्ट में इंक्लूड है, ना कंकरेंट लिस्ट में इंक्लूड है, ठीक है, ना वो स्टेट लिस्ट में इंक्लूड है, shall be under the centre and the union parliament will make laws on these subject. तो उन पे कानून कौन बनाएगा? यूनियन गवर्नमेंट बनाएगी। सोचो एक कुछ, अ, हमारे देश में कुछ ऐसा हो जाता है वो तीनों लिस्ट में इंक्लूड नहीं था, फॉर एग्जांपल कोविड से रिलेटेड अगर जैसे कोई प्रोविजन आ जाता है, या जैसे कोविड जो हेल्थ से रिलेटेड है ये, अगर सोचो कोई ऐसी इमरजेंसी पड़ जाती है जो तीनों लिस्ट में कहीं नहीं है, तो उस सब्जेक्ट पे यूनियन गवर्नमेंट और यूनियन पार्लियामेंट है वही कानून बनाएगा। तो ये आपकी क्या है, रेजिडुअरी पावर है। अब उसके बाद आता है parliament's power to make law on subject included in the state list. हम ये नहीं कह सकते कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो बिल्कुल फ्री है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो यूनियन पार्लियामेंट होती है वो स्टेट लिस्ट के अंदर जो सब्जेक्ट है, जो किसका काम है, स्टेट लिस्ट में जितने भी सब्जेक्ट होंगे उस पर कानून बनाने का काम है स्टेट गवर्नमेंट का। पर यूनियन पार्लियामेंट कभी-कभी क्या कर जाती है, उनके अंदर भी इन्फ्रिंजमेंट हो रही है, वहाँ भी जाके कानून बना सकती है स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर भी। वो ऐसे कौन से कारण है, ऐसे कौन से सर्कमस्टांसेस में वो उनके लिए कानून बनाएगी। First on the basis of the resolution pass by the council of state. Council of state आपका अपर हाउस होता है, राज्यसभा को कहते हैं हम council of state. Under article 249 if the Rajya Sabha passes a resolution, देखो कौन सी majority, 2/3 majority, that is essential for the national interest के लिए, should make laws on a particular subject of the state list. अगर देखो राज्यसभा ये एक रेजोल्यूशन पास कर देती है 2/3 मेजोरिटी के साथ कि कोई ऐसा सब्जेक्ट है जो स्टेट लिस्ट के अंदर है पर वो एक नेशनल इंपॉर्टेंस का सब्जेक्ट है, तो उस पर कानून कौन बनाएगा, आपका यूनियन पार्लियामेंट बनाएगा।
Will remain in force for one year, एक साल के लिए वो रहेगा वहाँ कानून। But the council of state can increase कर सकती है उस कानून की ड्यूरेशन को for one year by passing another resolution. दोबारा से रेजोल्यूशन पास करके उसका ड्यूरेशन बढ़ा सकती है। मतलब कि अगर स्टेट लिस्ट के कानून पे भी यूनियन पार्लियामेंट बना सकती है, अगर वो ये शो कर दे राज्यसभा कि ये किसका सब्जेक्ट है, नेशनल इंपॉर्टेंस का सब्जेक्ट है। On the request of two और मोर स्टेट लेजिस्लेचर, अगर राज्य विधानसभाएं हैं जो आपकी, जैसे पंजाब हरियाणा वाले मिलके रिक्वेस्ट कर रहे हैं यूनियन गवर्नमेंट को कि आप हमारे लिए कानून बनाओ, तो भी वो बनाएगा। देखो आर्टिकल कौन सा है, 256 है कॉन्स्टिट्यूशन का। If two और मोर स्टेट लेजिस्लेचर रिक्वेस्ट करते हैं पार्लियामेंट को to make law on a particular subject जो इंक्लूड है स्टेट लिस्ट के अंदर, the parliament can make law on that particular subject पे पार्लियामेंट कानून बना सकता है, चाहे वो सब्जेक्ट स्टेट लिस्ट में क्यों ना हो। But this law will be enforce only in दो स्टेट, पर ये लॉ सिर्फ उन्हीं स्टेट में लागू होगा जिन्होंने रेजोल्यूशन पास किया तो जिन्होंने रिक्वेस्ट की थी पार्लियामेंट को। अगर सोचो पंजाब और हरियाणा ने रिक्वेस्ट की है ना पार्लियामेंट को कि आप पानी के मुद्दे पे हमारे लिए कानून बनाओ, तो पंजाब और हरियाणा पे ही लागू होगा, वो उत्तराखंड हो गया या हिमाचल हो गया, इन पे लागू नहीं होगा, ठीक है। For the enforcement of international treaties and agreement, अगर सोचो मोदी बाहर से कोई इंटरनेशनल ट्रीटी कर आते हैं, उसका सेटअप है, फैक्ट्री है, वो हरियाणा में लगनी है, तो वो उनके लिए भी कानून बना सकते हैं। For the enforcement of international treaties and agreement. देखो अंडर आर्टिकल 253 ये बोलता है, पहले वाला था 256 था, रिक्वेस्ट करना था जब। 249 आपका क्या बोलता है, रेजोल्यूशन राज्यसभा खुद पास कर देगी। यहाँ 253 आपको बोलता है कि अगर कोई इंटरनेशनल ट्रीटीज वगैरह उनको इन्फोर्स कराना तो आपका यूनियन पार्लियामेंट है उसके लिए कानून बनाएगा। अब आपका आता है prior approval of the president over certain bills, मतलब कि कोई बिल ऐसा पास करने, देखो बिल कब लॉ बनता है, जब आपके उस पर प्रेसिडेंट के साइन होते हैं यूनियन पार्लियामेंट में। अगर देखा जाए, अगर स्टेट्स की बात करी जाए, कोई बिल कब लॉ बनेगा, जब उसमें गवर्नर ऑफ अ स्टेट के साइन होंगे, एक्ट बन जाता है ना जब वो, ठीक है। उसके बाद देखो अब क्या होता है, कुछ ऐसे प्रायर अप्रूवल चाहिए प्रेसिडेंट की ओवर सर्टन बिल्स। अगर आपने उन्हें बिल्स को विधानसभाओं में पेश करना तो प्रेसिडेंट की प्रायर अप्रूवल चाहिए। जैसे आर्टिकल 304 बोलता है before making laws on some subject, कुछ सब्जेक्ट पे कानून बनाने से पहले स्टेट लिस्ट में इट इज़ एसेंशियल है कि उस बिल को आप अप्रूवल के लिए प्रेसिडेंट को भेजो। जैसे इंटर स्टेट ट्रेड बना रहे हो आप, इंटर स्टेट ट्रांसपोर्ट, पंजाब वाले सोच रहे हैं हम रोड बना के हरियाणा में आ जाएं, ठीक है, आप कोई ट्रांसपोर्ट की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ट्रेड करना चाहते हैं इंटर स्टेट से रिलेटेड, तो आपको क्या है प्रेसिडेंट की पहले अप्रूवल लेनी पड़ेगी उस बिल को विधानसभा में लाने से पहले। यह आपका बोलता है आर्टिकल 304।
Approval of president over certain bill after these are pass. अब कुछ ऐसे बिल होते हैं जो पास होने के बाद अप्रूवल मांगते हैं, ठीक है, जैसे high court, limiting the power of a high court, bill regarding the control of property और लैंड, या आर्टिकल 200 के अंदर, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट है, पहले इन्हें पास करा लेती है विधानसभाओं से, अपनी अपनी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से, उसके पास होने के बाद वो अप्रूवल मांगते हैं उसकी प्रेसिडेंट की कि अब आप इसके अप, अप, इन बिल पे अप्रूवल दे दो। अब देखो supremacy of union parliament during national emergency, जब नेशनल इमरजेंसी लग जाती है तो किसकी सुप्रीमेसी होती है, आपकी यूनियन पार्लियामेंट की हो जाती है। अब provision has been made under article 352 के अंदर एक प्रोविजन दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर that the union parliament can pass law, कि यूनियन पार्लियामेंट लॉ पास कर सकता है किसी भी सब्जेक्ट पे, कोई भी सब्जेक्ट पे जो स्टेट लिस्ट के अंदर इंक्लूड है, चाहे जेल से रिलेटेड सब्जेक्ट है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड सब्जेक्ट इंक्लूड है, नेशनल इमरजेंसी के दौरान, and such law cease to operate 6 month के लिए रहेंगे आफ्टर द इमरजेंसी रिवोक। ठीक है, 6 महीने बाद इमरजेंसी खत्म हो गई उसके बाद भी वो 6 महीने तक लागू रहेंगे वो ऐसे लॉ जब इमरजेंसी आपकी लग जाती है आर्टिकल 352 के अंदर। अब है supremacy of union parliament over concurrent list. Concurrent list में क्या, देखो जैसे हमने कंकरेंट लिस्ट पढ़ा, provision has been made under the article 254 of the constitution that if the laws made by the union parliament and state parliament, अगर कोई लॉ बना देते हैं कंकरेंट लिस्ट में जो इंक्लूड है, और अगर इन दोनों के लॉ में कोई भी कंफ्लिक्ट हो जाता है तो किसका प्रिवेल करेगा, आपका यूनियन गवर्नमेंट का। अब उसके बाद आपके 248 में रेजिडुअरी पावर वही डिस्कस करी गई है, अगर जो तीनों लिस्ट में कोई सब्जेक्ट इंक्लूड नहीं है उसके लिए कानून आपकी यूनियन गवर्नमेंट बनाएगी, union parliament. Power of union parliament to abolish state legislative council. देखो यूनियन पार्लियामेंट के पास जो पावर है कौन सी है, वो अबॉलिश कर सकती है आपके स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल को। आर्टिकल स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की बात नहीं हो रही है यहाँ, अपर हाउस की बात हो रही है। और जो अपर हाउस होता है ना आपका स्टेट लेजिस्लेचर, उसे हम बोलते हैं state legislative council. Under article 169 है जो यूनियन पार्लियामेंट का, कैन अबॉलिश द एंड री एस्टैब्लिश भी कर सकते हैं state legislative council on the recommendation of state legislative assembly. विधान सभा की सहमति पर विधान परिषद जो आपका है वो उसे स्थापित भी कर सकते हैं और उसे अबॉलिश भी कर सकते हैं। देखो उसके बाद आपके पास आता है आर्टिकल, अ, जो आपका है ना 356 बात करता है स्टेट इमरजेंसी, जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी होती है। During constitutional emergency declare under article 356 the union parliament can pass law about state subject के ऊपर लॉ कब बना सकती है, जब आपकी स्टेट्स के अंदर इमरजेंसी लग जाती है। जैसे उत्तराखंड है, यहाँ बहुत बड़ी इमरजेंसी लगी है जिसे हम बोलते हैं प्रेसिडेंट रूल। तो प्रेसिडेंट रूल में कौन कानून आपका बनाएगा, यूनियन पार्लियामेंट कानून बनाती है। अब आपके आते हैं Administrative Relations कैसी है। एडमिनिस्ट्रेटिव से किससे डील करता है, एग्जीक्यूटिव है। जैसे आपने पढ़ा था 3 ऑर्गन्स होते हैं आपके गवर्नमेंट के, एक का काम है कानून बनाना विच इज लेजिस्लेचर, ठीक है।
दूसरे का काम है इम्प्लीमेंट करना, डैट इज़ एग्जीक्यूटिव। और तीसरा है कि उनके देखना कि सही तो रूप से चल रहा है, इंटरप्रिटेट करना, वो है आपका जुडिशरी। ठीक है, तो यहाँ हम देख सकते हैं जुडिशरी आपका थर्ड ऑर्गन है। उसके बाद आपका आता है administrative relation. According to constitution the subjects under union parliament shall be under the control of central executive. जो यूनियन सेंट्रल लॉज होंगे वो किसके अंडर है? आपके सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के अंदर है। और जो सब्जेक्ट आपके स्टेट लिस्ट के अंदर है वो किसके अंडर है? आपके स्टेट गवर्नमेंट के अंदर है। स्टेट गवर्नमेंट में आपका कौन से एग्जीक्यूटिव्स आ गए? आपके सीएम हो गए, आपके गवर्नर्स हो गए, ये आ गए। और यूनियन के अंदर कौन से आपके एग्जीक्यूटिव आ गए? आपके हो गए प्रेसिडेंट हो गया, पार्लियामेंट के अंदर जो जो आपके मेंबर्स आपके लोकसभा में बैठ रहे हैं वो भी आपके एग्जीक्यूटिव भी आखिर बैठ रहे हैं वो, जैसे पीएम है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, कैबिनेट मिनिस्टर हैं, आपके यूनियन एग्जीक्यूटिव में आ जाती हैं। But under some special circumstances, कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जहाँ यूनियन गवर्नमेंट जो होती है ना एस्टैब्लिश अपना कंट्रोल कर देती है एडमिनिस्ट्रेटिव स्पेयर में ऑन स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर। वैसे तो कहते हैं कि उसके एग्जीक्यूटिव यूनियन के अलग हैं, स्टेट के अलग हैं, पर कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जो इन्हें यूनियन वाले स्टेट वालों को कंट्रोल कर रहे हैं। वो कौन से सर्कमस्टांसेस हैं? State responsibility about the use of their executive power. State की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपनी एग्जीक्यूटिव पावर को कैसे यूज करेंगे, अंडर आर्टिकल 259 के अंदर बताया गया है। In such a manner that may not cause any type of obstacle in the way of use of executive power by union parliament. वो स्टेट अपनी पावर इस तरीके से नहीं यूज कर सकती कि यूनियन पार्लियामेंट को अपनी पावर यूज करते हुए कोई दिक्कत आए। ये आपको डायरेक्शन देते हैं। Responsibility of the construction and maintenance of means of communication, ये किसकी? आर्टिकल 25 क्लोज 2 बोलते हैं कि जो यूनियन गवर्नमेंट है वो इशू कर सकती है इंस्ट्रक्शन स्टेट गवर्नमेंट को कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जिसके अंदर दोनों के अंदर एक वार्तालाप बनी रहे for the national and strategic important के लिए। जब भी हम बोलते हैं कि आपका प्योर फेडरलिज्म नहीं है आपका इंडिया, आपका क्वासी फेडरलिज्म है। फेडरलिज्म की ज़रूरत इंडिया में इसलिए पड़ी क्योंकि डाइवर्स कंट्री है, सबकी अलग अलग नीड्स है। यूनियन में बैठ के हम हर देख नहीं सकते तमिलनाडु को क्या ज़रूरत है, केरला की क्या ज़रूरत है, दिल्ली वाला नहीं पहचान सकता ना, उनकी अपनी अपनी अलग अलग ज़रूरतें हैं। दैट्स वाई हमने फेडरल स्ट्रक्चर को अडॉप्ट करा है, पर हमने कौन सा फेडरल स्ट्रक्चर अडॉप्ट करा? क्वासी फेडरल। अगर हम प्योर फेडरलिज्म दे देंगे तो सारे अपने अलग अलग स्टेट लेके भाग जाएंगे, इंडिया तो अकेला रह गया है ना। तो इसलिए क्या है, क्वासी फेडरलिज्म है। ऐसा फेडरलिज्म है कि इंडिया की जो स्टेट्स हैं वो उससे बाहर नहीं निकल सकती हैं, वो ये नहीं कह सकती हम अपना अलग ही देश बना लेंगे, इसलिए। उसके बाद है responsibility of the protection of railways. आपके रेलवेज है, डिफेंस है, वो यूनियन गवर्नमेंट के अंदर, इंडियन रेलवेज बोलते हैं ना, ठीक है ना, नदरन रेलवेज आ गई, इंडियन रेलवेज आए उसके अंदर, तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रोटेक्शन की रेलवेज की? वो स्टेट गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है। अगर, अगर कोई ट्रेन जा रही हो आपकी स्टेट के अंडर से, तो आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप उसकी प्रोटेक्शन करोगे, ठीक है, जब भी बोलते हैं कि ये वाला वहाँ आगजनी हो गई थी, वहाँ ये हो गया था, ऐसे एक्सीडेंट हो गया, तो उन सरकार को लाइबल कर देते हैं कि अमृतसर में ऐसा एक्सीडेंट हुआ है तो ये पंजाब सरकार दे इसका जवाब, उनको वो हर्जाना दे। तो ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये कौन से आपके आर्टिकल के तहत बोला गया? 257 clause 3 of the union government can issue instruction to the state government को इंस्ट्रक्शन दे सकती है regarding the protection of railways that come in the territories and expenditure in this regard shall be borne by the union government. Expenditure इसका यूनियन गवर्नमेंट बोन करेगी, ठीक है, इसका खर्चा कौन उठाएगी? यूनियन गवर्नमेंट। बस इसके आपने क्या करनी है? रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रोटेक्शन की। Appointment of governors by centre, देखो गवर्नर क्या आपका स्टेट का हेड है, एग्जीक्यूटिव हेड है आपका, ठीक है, उसकी अपॉइंटमेंट कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहा है on the recommendation of prime minister, ठीक है। तो इसका मतलब गवर्नर क्या है? सेंटर का एजेंट बैठा हुआ है। गवर्नर के कहने पे ही कॉन्स्टिट्यूशनल और स्टेट इमरजेंसी लगती है, ठीक है। अगर गवर्नर ने कह दिया कि मशीनरी फेल है, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल है स्टेट की, तो प्रेसिडेंट रूल लग जाता है, ठीक है। अगर वो, इसका मतलब क्या है, जो गवर्नर क्या आपका एजेंट है सेंटर का, यहाँ से वो कंट्रोल कर रहे हैं union government. Influence of centre during national emergency लग जाती है, तो किसका इन्फ्लुएंस आ जाता है आपका? सेंटर का स्टेट में आता है, क्योंकि उससे रिलेटेड वही कानून बनाएगा, वही कंट्रोल करेंगे सब कुछ, जो वो अपनी एग्जीक्यूटिव पावर भी अपने कहने पे यूज करेंगे। इन्फ्लुएंस ऑफ सेंटर वही कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी है, देखो 356 के अंदर लगती है state emergency. Under such circumstances देखो क्या होता है, जो अंटायर स्टेट का एडमिनिस्ट्रेशन होता है ना, वो प्रेसिडेंट के रूल के अंदर चला जाता है कंट्रोल में, and which is run by the governor as representative of president का है वो, ठीक है। To solve dispute regarding the distribution of water of inter state river, अगर कोई वाटर डिस्प्यूट हो जाता है तो उसका सॉल्व करने का काम किसका? यूनियन पार्लियामेंट कानून बना के सेटल करती है। देखो अंडर आर्टिकल 262 में क्या आ गया है, the union parliament settles the dispute regarding the distribution of water. जैसे पंजाब और हरियाणा में जो पानी का झगड़ा है तो कौन इसका डिस्प्यूट को सॉल्व कराएगा? यूनियन पार्लियामेंट करेगी कानून बना के, ठीक है। More than 2 state governments में are bound to obey the law. Year जैसे कि कावेरी जो, जो कावेरी वाटर डिस्प्यूट था कर्नाटका और तमिलनाडु में, केरला में एंड पौंडीचेरी में, वो सेटल हुआ था बाय ट्रिब्यूनल और 5 फरवरी 2007 में कावेरी पानी का जो डिस्प्यूट था। Protection of federal property in the state, अगर कोई जैसे सीआरपीएफ वगैरह है वो प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन के लिए लगा दिए गए हैं, जो स्टेट के अंदर सेंटर की प्रॉपर्टी है, बोलते हैं ना central reserve police force, for this purpose के लिए। ये इनकी क्या, इनका कहाँ काम होता है आपका? फेडरल प्रॉपर्टी है जो स्टेट के अंदर is of the state government and union parliament, वो किससे, किस कौन उसे प्रोटेक्ट कर रहा है? सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स कर रही है, सीआरपीएफ। उसके बाद देखो क्या होता है, ऑल इंडिया सर्विसेज है, जैसे अगर आप यूपीएससी वगैरह का एग्जाम क्लियर कर लोगे, आपको अपॉइंटमेंट यूपीएससी क्या है, सेंट्रल लेवल है, पर आपकी जो आप पास कर लोगे अपना एग्जाम, डीएम कहाँ लोगे आप? स्टेट के किसी डिस्ट्रिक्ट में लगोगे, स्टेट में जाओगे ना आप, तो ऑल इंडिया सर्विस से भी कंट्रोल कर रहा है यूनियन पार्लियामेंट। एग्जीक्यूटिव आप किसके कहलाओगे?
आपकी सर्विस तो वहाँ काउंट हुई ना, आप काम कहाँ कर रहे हो, स्टेट में कर रहे हो एक पर्टिकुलर, सिलेक्शन आपके यूपीएससी से हुई है। To establish all India services, अब अगर कोई नवी ऑल इंडिया सर्विस एस्टेब्लिश करनी है ना, अभी देखो तीन है हमारे पास, एक कौन होते हैं आपके पास, आईएएस ऑफिसर होते हैं, एक होते हैं आईपीएस होते हैं, ठीक है, और एक आईएफएस होते हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, फॉरेस्ट है आईएफएस, फॉरेन नहीं है इंडिया में, इंडिया वाले अभी ये फॉरेन वाला है जो वो आपका सिविल सर्विसेज में आता है, ऑल इंडिया सर्विसेज वाला है जो इंडियन फॉरेस्ट होता है ये, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है, इसमें बड़ी कंफ्यूजन होती है। उसके आईपीएस इंडियन पुलिस सर्विस है, आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, ठीक है। अगर इनके अलावा कोई और सर्विस एस्टेब्लिश करनी है ना तो राज्यसभा एक रेजोल्यूशन पास कर देती है टू थर्ड मेजोरिटी से, जो आपका आर्टिकल थ्री तीन सौ ग्यारह में दे रखा है, उनको यूनियन गवर्नमेंट को क्या मिल जाती है, एक अपॉर्चुनिटी मिल जाती है अपना कंट्रोल टाइट करने के लिए स्टेट में, क्योंकि सिलेक्शन यूपीएससी करेगा, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो क्या है यूनियन गवर्नमेंट का है, पर अपॉइंटमेंट कहाँ होएगी, उनके स्टेट में होएगी, इस तरीके से कंट्रोल हो जाता है, ठीक है। अब है इंटर स्टेट काउंसिल वगैरह एस्टैब्लिश कर लेता है, म्यूचुअल डिस्प्यूट वगैरह अगर सॉल्व वगैरह करने हैं स्टेट में, दो स्टेटों के बीच में झगड़े हैं तो वो कौन एस्टैब्लिश कर सकता है, यूनियन गवर्नमेंट ही एस्टैब्लिश करेगी, यूनियन पार्लियामेंट वगैरह। President can establish Indian inter state council for setting, वही देखो वो जो मैंने आपको बताया म्यूचुअल डिस्प्यूट सॉल्व करने के लिए डिफरेंट स्टेट में इंक्वायरी बिठाने के लिए, तो कौन करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट कर देता है इंटर स्टेट काउंसिल को, एस्टैब्लिश करता है आर्टिकल 263 के तहत। अब है provision to entrust union administrative function to the state. देखो आर्टिकल ये इंपॉर्टेंट है आपका, आर्टिकल 258 है ना, जो वो कहता है कि द प्रेसिडेंट कैन इंट्रस्ट कर सकता है अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन को टू स्टेट ऑफिशियल को दे सकता है with the consent of the state, state की कंसेंट पे। द एक्सपेंडिचर कौन बॉन्ड करेगा आपका, यूनियन गवर्नमेंट करेगा। आर्टिकल 258 का क्लॉज 2 बोलता है कि जो यूनियन पार्लियामेंट है by law can entrust certain function to the state government और its official and the expenditure to be incurred for such task, task जो भी आपका, जो भी आप काम कर रहे हो, such task shall be borne by the union government. कुछ ड्यूटीज प्रोवाइड कर देते हैं कि जैसे कोरोना टाइम हो गया, अब कोविड आ गया, तो वो काम किसका था, यूनियन गवर्नमेंट का था। सोचो कोई एक लिस्ट में इंक्लूड था आपका, रेलवे से सोचो इंक्लूडेड था, डिफेंस से रिलेटेड था, पर अब उनको ड्यूटी दे दी अब कि जैसे आप हो पंजाब के अंदर हो चाहे आप हरियाणा में हो, तो डिफेंस से रिलेटेड पाकिस्तान वाले सोचो हमला कर रहे हैं या कोई झगड़ा वगैरह हो गया, तो यूनियन वहाँ कैसे कंट्रोल कर रहा है, स्टेट ऑफिशियल्स को ड्यूटी दे दी अपनी कि आपने इस तरीके से कंट्रोल करना और जो भी आपका खर्चा होएगा वो हम उठाएँगे, तो यहाँ से भी कंट्रोल हो जाता है फिर, ठीक है। अब है direction for the welfare of scheduled tribes, scheduled tribes के वेलफेयर के लिए भी प्रोविजन बना रहा है, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो बता रही है स्टेट गवर्नमेंट को, फंडिंग कहाँ से आ रही है, सेंटर से आ रही है उनके लिए। गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर भी होती है, देखो कुछ है अकॉर्डिंग, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे देख लो आप एक बारी।
Governor discretionary power according to the constitution, constitution के तहत जो गवर्नर्स हैं आपके असम के और नागालैंड के, दो गवर्नर असम के नागालैंड के have been given discretionary power of the administration of backward tribes. देखो सबसे ज़्यादा ट्राइबल एरिया आपका है असम और नागालैंड में, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दिए वहाँ के गवर्नरों को कि आपने बैकवर्ड जो ट्राइब्स है और जो शेड्यूल्ड रीजन है ना, and to crush the Naga, वहाँ क्या होता है नागा जो होते हैं रेबल्स हैं, रिबिलियंस, रेबिलियस जो आपको पता ही होगा, वहाँ बहुत ज़्यादा है, तो उनको कंट्रोल करने के लिए जो गवर्नर आपके असम और नागालैंड में उन्हें ऐसी पावर दिया है कि आप उनसे रिलेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी वगैरह बना सकते हो कंट्रोल करने के लिए और क्रश करने के लिए उन सब रेबल्स को, which they can not use without the consent of state cabinet की कंसेंट के बिना वो यूज़ नहीं कर सकते। अब उसके बाद after reading this provision it becomes quite clear that the constitution provide करता है स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है सेंटर का स्टेट पे ऐसे कंट्रोल करती है। अब उसके बाद आते हैं आपके Financial Relations कि Financial Relations कैसे है, सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है, यूनियन गवर्नमेंट का कैसे है, स्टेट गवर्नमेंट का कैसे है, ये हम आपके नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे पार्ट 2 में, बाकी ताकि आपको ढंग से इसको आप एक बार समझ लो। आज हमने डिस्कस कर लिया आपके Legislative Relations और एडमिनिस्ट्रेटिव, Financial Relations और जो बाकी का चैप्टर है वो पार्ट 2 में डिस्कस कर लेंगे। And thank you so much, have a nice day.